Question is calculate the electric field intensity at point situated at L distance R along the axial line of an electric dipole. What is the electric field when R greater than length of dipole? बच्चे क्वेश्चन क्या कहता है? कहता है हमारे पास एक डायपोल है, देखो dipole point A है और ये point B है, और point A पे जो चार्ज अपने पास माइनस क्यू है और point B पे जो चार्ज है वो प्लस क्या हुआ है। ये एक डायपोल है, डायपोल का मतलब जिसमें दो पोल बनते हैं और उसमें दो चार्ज होंगे, एक माइनस क्यू चार्ज होगा, एक प्लस क्यू चार्ज होगा, और इन दोनों का जो डिस्टेंस है यहाँ से लेकर यहाँ तक का वो कितना है बच्चा आपके पास टू एल है। हाफ यहाँ बीच में कितना होगा, यहाँ से लेकर यहाँ तक एल होगा, यहाँ से यहाँ तक सेकंड एल होगा, टोटल कितना होगा बस टू एल हो गया। बोलता है एक point P है, डिस्टेंस आर है, कहाँ से sir? From centre of dipole. देखो डायपोल का सेंटर ये है ना, इस सेंटर से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस जो आपके पास है वो क्या है आपके पास आर है। कहता है इस point P पर आपको क्या निकालना है, electric field intensity निकालनी है। क्या निकालनी है बच्चे आपको? Electric field intensity निकालनी है। अच्छा जी, यहाँ पे electric field intensity निकालनी है। आओ बात करते हैं कैसे। देखो थ्योरी वाइज करा रहा हूँ मैं, ये बोर्ड के क्वेश्चन के अकॉर्डिंग है आपके, ठीक है। अच्छा सुनो, कहता है कैसे लिखना है आपने, थ्योरी कैसे लिखनी है। थ्योरी इस प्रकार है कुछ, कहता है let us consider, मान लिया जाए, let us consider मान लिया जाए an electric dipole consisting of a plus Q minus Q charge. हाँ जी, ये माइनस क्यू चार्ज, ये प्लस क्यू चार्ज होगा मान लो। कहते हैं length of dipole is two L, length dipole का कितना है, यहाँ से यहाँ तक कितना है सर, टू एल है, ठीक है। कहते हैं कंसीडर अ point P, एक point P मान लो, ये देखो यहाँ पे माना आपने। कहते हैं at a distance R from the centre O, देखो यहाँ से माना सेंटर ओ है, देखो यहाँ से, यहाँ से जो डिस्टेंस ये क्या आपके पास आर है, ठीक है। कहते हैं of the dipole of the axial line of dipole, चलो ठीक है। कहते हैं electric field intensity at point P due to minus plus Q charge is given by, अब प्लस क्यू चार्ज के द्वारा निकालना हमने, किसके द्वारा निकालना है, प्लस क्यू चार्ज के द्वारा निकालना है। देखो मेरी बात सुनो ध्यान से, electric field intensity का फॉर्मूला हमें पता होना चाहिए। आपको क्या करना है, इस पॉइंट से, इस पॉइंट से आपको यहाँ क्या निकालना है, electric field intensity निकालनी है, ठीक है। Electric field intensity का फॉर्मूला क्या होता है, E one, one over four pi epsilon naught Q upon में आर स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ पे आर क्या है बच्चे, आर माइनस एल है। बच्चा बोलता है सर ये आर माइनस एल कैसे आया, मैं आपको करके बताता हूँ। देखो मेरी बात सुनो, पूरा डिस्टेंस, ये वाला डिस्टेंस जो पूरा कितना है, आर है, ठीक है, ये कितना है, एल है। तो यहाँ से लेके यहाँ तक का जो डिस्टेंस होगा आपके पास वो क्या बन जाएगा, आर माइनस एल बन जाएगा। ये डिस्टेंस कितना हो गया आपके पास, आर माइनस एल हो गया, ठीक है। चलो फिर यहाँ डिस्टेंस कितना बचा, आर माइनस एल का स्क्वायर है, ठीक है। कहता है electric field intensity आपने इसके द्वारा तो निकाल दी, किसके द्वारा निकाल दी आपने, इसके द्वारा तो आपने निकाल दी, ठीक है। अभी आपने माइनस क्यू के द्वारा निकालनी है। तो यहाँ पे देखो क्या लिखा है, electric field intensity at point P due to minus Q, minus Q के द्वारा कितना होगा सर, सेम ई टू, मतलब इसके electric field intensity E two मानेंगे, one upon two four pi seven क्या, इस बार आर क्या अपने पास, आर प्लस एल का होल स्क्वायर। अब देखो यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस जो है वो क्या होगा, ठीक है, मैं आपको बताता हूँ। देखो ये डिस्टेंस आपके पास क्या है, आर है, ये डिस्टेंस क्या आपके पास एल है, तो ये डिस्टेंस आपके पास क्या बन जाएगा, आर प्लस L. कौन सा डिस्टेंस? यहाँ से लेके यहाँ तक का टोटल डिस्टेंस कितना बन जाएगा? आर प्लस एल बन जाएगा, ठीक है। अच्छा ठीक है सर, इतनी बात क्लियर हो गई आपको। अब नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट आपका मैथमेटिक्स का काम है सारा। कहता है सिंस ई वन, ठीक है, जो ई वन है और ई टू है दोनों की electric field intensity देखो ई वन की ज़्यादा है। ई वन की ज़्यादा क्यों है सर? Electric field देखो यहाँ ये चार्ज से पॉइंट नज़दीक है ना, यहाँ पे ज़्यादा फोर्स लगेगी ना सर, यहाँ पे ज़्यादा electric field intensity लगे, सॉरी electric field निकाल लेना तो चार्ज की वजह से electric field पॉइंट पर ज़्यादा लगेगी, क्योंकि डिस्टेंस कम है ना, जितना कम डिस्टेंस उतना ज़्यादा electric field लगती है। क्यों सर? देखो inversely proportional to R square distance होता है ना, डिस्टेंस बढ़ा दोगे electric field कम हो जाएगा, डिस्टेंस कम तो electric field ज़्यादा, यहाँ पर डिस्टेंस कम है ना तो electric field ज़्यादा होगी, जहाँ से निकालेंगे तो electric field क्या होगा, कम होगा। तो ई वन जो है आपके पास वो भैया बहुत कम है और ई टू आपके पास ज़्यादा है। यहाँ देखो लिखा है आपके पास, सॉरी सॉरी ई वन इसके लिए था, electric field intensity इसके लिए था। तो जो electric field intensity है सर वो ई वन की ज़्यादा है as compare to E two. कहते हैं E one E two are opposite direction, दोनों ऑपोजिट में है, तो ई नेट क्या हो जाएगा आपके पास, E one minus E two हो जाएगा। सर कैसे समझ नहीं लग रहा, देखो बच्चे मेरी बात सुनो, ई वन इधर की तरफ लग रहा है और ई टू माइनस इधर तरफ लग रहा है, ठीक है। अब आपको पता है नेट किधर की तरफ लग रहा है, नेट ई वन की तरफ लग रहा है ना, नहीं समझ रहे हो। एक point P है, ये क्या है पॉइंट, मैं आपको रेज करके बताता हूँ पूरा प्रॉपर से, आपने को दो मिनट लगेगा समझने में। देखो ये point P है आपके पास, ठीक है, ये point P है ना, इस पॉइंट से electric field intensity लग रही है सर, इधर की तरफ लग रही है, ठीक है, कोई बात नहीं है, और ज़्यादा लग रही है, और इधर कितनी लगी, कम लग रही है। देखो एक पॉइंट है मान लो, यहाँ पे मैं बताता हूँ, ये पॉइंट है, ठीक है, इसको इधर खींचा जा रहा है ई वन से, ठीक है, और इसको इधर खींचा जा रहा है ई टू से खींचा जा रहा है। जितनी बात के लिए ना, मैं कहता हूँ ई वन को जोर से खींचा जा रहा है तो ई टू को भी तो खींचा जा रहा है। अगर ई वन की वैल्यू ज़्यादा है as compare to E two, मैं बोलूँ नेट कितना लग रहा है बचाओ, ई नेट कितना लग रहा है, बच्चा बोलेगा सर ई वन ज़्यादा लग रहा है माइनस ई टू। बोलो अब समझ में आया सर, आप समझ में आया ना। अच्छा आओ बात करते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे मैं वही बात तो कर रहा हूँ, मैंने क्या बोला E one minus E two, E one minus E two क्यों लिखा, क्योंकि ई वन ज़्यादा लग रहा है। तो ई वन की वैल्यू आपके पास ये रही सर, कुछ इस प्रकार है, देख रहे हो आप, ये वैल्यू उठा के आपने यहाँ रख दी, देख रहे हो आप यहाँ पे रख दी, बस ये देखिए यहाँ पे वैल्यू रख दी। फिर आपने कहा सर ई टू की वैल्यू हमारे पास क्या है, ये वन ओवर फोर ये देखो लग दी, one over four pi E epsilon naught क्या अपॉन में आर प्लस एल का होल स्क्वायर। इतनी बात बच्चे को क्लियर हो गई। मेरे को यहाँ दिख रहा है one upon four plus one one four seven common है, तो मैंने यहाँ कॉमन निकाल लिया। देखो देखो क्या भी कॉमन है सर, क्या भी कॉमन है, क्या भी निकाल लिया। तो यहाँ पे क्या बचता है अंदर, वन अपॉन में आर माइनस एल का होल स्क्वायर बचता है, यहाँ पे आर प्लस एल का होल स्क्वायर बचता है। बात खत्म कर दिया आपने, ठीक है, ये बाहर निकाल लिया आपने ना। अब इसको देखो, इसका एलसीएम लोगे, नीचे वाला एलसीएम लोगे क्या आएगा, आर माइनस एल का होल स्क्वायर है ना। देखो ए माइनस बी का स्क्वायर, ए प्लस बी का स्क्वायर, तो आपने क्या लिखना, R square minus L square का होल स्क्वायर, ये फॉर्मूला है बच्चे। अब इसको जब डिवाइड करोगे ना ये वाली चीज़ ये वाली चीज़ से, तो आपके पास क्या आ जाएगा, आर प्लस एल का स्क्वायर आ जाएगा, और यहाँ पे करोगे तो आर प्लस एल कट जाएगा, क्या बचेगा आपके पास, आर माइनस एल का स्क्वायर यहाँ पे आ जाएगा, ऑपोजिट हो जाता है ना। अच्छा बच्चा बोलता ठीक है क्लियर है।
अब यहाँ पे क्या लगा दो, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, देखो A R square plus L square plus two R L, ठीक है, ये माइनस का साइन यहाँ पे ऐसे लगाओ, इसमें लगाओ ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ठीक है, R square plus L square minus two R L लगाओ। अब जब ब्रैकेट खोलोगे ये तो ऐसे ही आएगा, देखो आर स्क्वायर ऐसे ही आ गया ना, एल स्क्वायर आ गया आपके पास, टू आर एल आ गया। अब माइनस प्लस माइनस आ जाएगा, माइनस प्लस माइनस आ जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो ये एल स्क्वायर देखो प्लस का माइनस का है, यहाँ पे एल स्क्वायर प्लस का है, ये कैंसिल हो गए। अब ये आर स्क्वायर माइनस का है, ये आर स्क्वायर प्लस का है, कैंसिल हो गए। ये टू आर एल हो गया, ये टू आर एल हो गया, दोनों, ये दोनों प्लस के हो गए, तो ये दोनों प्लस हो जाएंगे, ठीक है, ये तो सारा कैंसिल हो गया। बचा क्या अपने पास कुल मिला के, देखो फोर आर एल बच गया ना, ये देखो टू और ये टू, क्या आ गया पास, फोर आर एल आ गया ना, ये क्या होता है, ये वाला था ही ऑलरेडी यहाँ पे। चलो ये फोर पाई एप्सिलॉन था ही आपके पास, ये देखो R square plus L square का होल, का होल स्क्वायर ये आपके पास था ही, ठीक है, एज it is आ गया। अब आपने क्या बोला सही, इस आर, इस चार को आप क्या लिख सकते हो, टू इंटू टू लिख सकते हो ना। देखो क्या वो ऐसे ही रखा मैंने यहाँ पे, देखो कुछ अलग नहीं किया बच्चे, क्या को ऐसे ही रखा गया है, एल को भी ऐसे रखा गया है, आर को भी ऐसे रखा गया है, बस तो दो को तोड़ दिया गया है, टू are यहाँ टू लिख दिया, देखो टू यहाँ लिख दिया, टू यहाँ लिख दिया, बस और कुछ नहीं किया। अब हमें पता है क्या टू एल क्या होता है, पी होता है सर, dipole moment. Q two L क्या होता है सर, मैं आपको लिख देता हूँ यहाँ पे ब्रैकेट में, जो क्यू टू एल होता है ना, ये होता है पी, ठीक है सर, dipole मोमेंट। अच्छा सर ये क्लियर हो गया हमें, है ना। सुनो अब ये तो देखो, ये तो आपके पास पी बन जाता है, ये आपके पास क्या बन जाता है, ये तो पी बन जाता है आपके पास, ठीक है, ये तो क्या मैं पी बना दिया मैंने, और ये टू ये रहा, आर एज it is ये रहा, और नीचे मैंने ये वैल्यू सेम रखी। अब मैं यहाँ पे एक चीज़ अजम्पशन मान के चलता हूँ कि जो आर है ना वो बहुत बड़ा है as compare to L, R जो की वैल्यू जो है वो बहुत ज़्यादा है एज़ कंपेयर टू एल। जब आर ज़्यादा होगा, ठीक है, तो हम एल को, एल की कंपेयर में आर बहुत ज़्यादा है, तो हम एल को क्या कर देते हैं, नेगलेक्ट कर देते हैं। जब इसको नेगलेक्ट कर देंगे एल को, तो अपने पास एल हट जाएगा यहाँ पे पूरा, तो आर का यहाँ पे स्क्वायर मतलब दो स्क्वायर यहाँ पे चार बन जाएगा। तो आर की पावर फोर बन गई ना, तो ऊपर भी एक आर है हमारे पास, देख रहे हो आप यहाँ पे आर है, ये आर से फोर कट के तीन आ जाएगा, तो टू पी आर तो कैंसिल हो गया, फोर पाई आर क्यूब आ जाएगा। देखो two P four pi R cube आ गया हमारे पास electric field intensity due to axial line. ये हमारे पास आंसर है। Thank you.